की सिट्रेस आखिर ये तनाव क्यों बढ़ता जा रहा है हमारी जिन्दगी में हम चोटी चोटी बातों के लेकर आखिर कर क्यों तनाव ग्रस्त हो रहे हैं डिप्रेशन में जा रहे हैं अब डिप्रेशन ने छोटी उमर बेई यानि के जो बच्चे हैं दस साल आठ साल इन्हें भी घेर लिया है इसका क्या कारण है सुसाइड बढ़ रहे हैं पिछे इदले दिनों आपको ध्यान होगा सेलिब्रेटी ने सुसाइड किया था बच्चे उसको फॉलो करने लगे हैं चोटा सा तनाव भी आजकल परीजन भी अपने बच्चों को इसी डर से कुछ नहीं कहते हैं कि कहीं वे कोई गलत कदम न उठाले आज हम बात करेंगे शेर के जाने माने साइकारिस्ट डॉक्टर जेपी असपाटिया के साथ आपको बताते हैं कि ये पिछले 30 सालों से अधिक समय से डिप्रेशन के मरीजों का इला ने डॉक्टर अप स्वागत है डॉक्टर पहले ये बताएं हम बात करेंगे स्ट्रेस और डिप्रेशन इसमें क्या फरक है ये एक ऐसी प्राबलम है जिसके बारे में हर को ही सोचता है को मुझे सब कुछ पता है ये बहुत बड़ी गलत वहमी है कि स्ट्रेस और पड़ेगा स्ट्रेस के साथ हम जिन्दा हैं स्ट्रेस के साथ हम काम कर रहे हैं जो भी हम सारी काम कर रहे हैं वो कहीं न कहीं उसके जो अंडरलाइं कॉज है ना वो एक स्ट्रेस ही है लेकिन ये स्ट्रेस एक लिमिट से जब बढ़ जाता है हम बहुत से ऐसे जिन्दगी मे हमारी lifestyle ऐसी हो गई है हर चीज हमें stress देती है हमारी expectations के साफ़ से जब दुनिया नहीं चलती हमारे वस में नहीं रहती हम जो चाहते हैं वैसे life हमें नहीं मिलती तो जब discrepancy आ जाती है ना इसमें तो हमारा stress यो आना strain में बदल जाता है आपने दो चीज़ें कहीं है stress और depression हम भी पहले यहीं समझते थे stress और depression एक ही चीज़ है हम चाहते हैं कि आप हमारे दर्शकों के बताएं यह दोनों चीज़ों में फरक क्या है आपने यह भी कहा है stress बंदी की जीवन में होना बड़ा important है यह है कि जब stress एक limit से बढ़ जाएगा ना तो वो strain बन जाएगा तो वहाँ पे हमारा जो अपनी शम्ता है कि जिन्दगी में जीना, खुश रहना जाँ जिन्दगी को अच्छी तरह से चलाना वो नहीं कम कर पाएंगे और हमें एक sadness आप मूड हमें एक चिन्ता सी लगी रहेगी जब ये चिन्ता एक हद से बढ़ जाती है लाइक छोटी मोटी बातों की चिन्ता हो तो थोड़ी देर में वो खत्म हो जानी चाहिए जब ये हमारे जिन्दगी में stress और ये रहती है चीज़ें depression थोड़ी सी रहती है तो ये हमें उकसाती है कोई काम करने के लिए कोई action लेने के लिए लेकिन जब ये stress एक depression की बमारी का रूप ले लेती है तो तब इनसान में बहुत बड़े फरक पड़ जाते है तब इनसान एक shell में बंद हो जाता है उसकी जिन्दगी सारी एक shell में बंद हो जाती है उसकी खिशबू चले जाती है अपना आप अच्छा नहीं लगता उसको सारी दुनिया black and white लगती है उसके अंदर एक चिटड़ा पंसा आ जाता है और उसके अंदर अदासी, गमगीनती ऐसी चीजें आनी शुरू हो जाती है कि उसको अपने जिन्दगी में आले दौाले में कोई इंटरस्ट नहीं रह जाता इंड देन उसमें एक बहुत खास बात आती है जो एक वर्नर योग बात है कि उसको इनरजी लेस फीलिंग आती है उसको लगता है कि वह अदमोयाजाँ हो गया रहता है जेसे हम आपके इनरजी फर एंटिंग आतले जैसे हैं कहते हुआ है कि बंडे चेज जान पराम नहीं गए जहां कहते हैं जान पराम नहीं है अपनि आपनों समेट के बैठ जानता है एक कॉर्नर ते विच कमरे दे विच कॉर्नर चाहता है उन्हों लगता है कि मैनों दून दुन दुनिया ना कोई इंटरस्ट नहीं अगा हुने दिन दुनिया उन्हों चंगी नी लग दी उन्हों जड़ी हैं जिन्हों चीज़ां दा शौंक से का पहला यह तो ताक के टीवी दा शौंक, जिन्ने भी ओदे खान पीन दे शौंक, बार लोकानों मिलन दे शौंक, पार्टियां चजान दे शौंक, जिन्ने भी फ़न लाइक अक्टिविटीज हों दिया हैं ओधे वास्टे नहीं रहन दिया, मतलब अब अना वास्ते हो समर्थ नहीं तो पिछले तीस साल तो पेशन्ट सा इलाज कर रहे हो तो उनों के लगदा है तीस साल विछ एकी बदलावाई है तीस साल विछ आया है कि लाइफ बहुत फास्ट होगी है डिजिटलाइजेशन आफ दे वर्ल्ड होगी है साथा माइंड उदे नर्मेक अप नहीं कर सक्या, साथा नर्म उदे नर्म उन्हा स्मार्ट नहीं हो सक्या जिननी ए आसपास देविच चेंजेज आया है ना साथा ब्रेन वो पिछे रह गया है तो साथे ब्रेन आज भी ऐसे अपने ब्रेन नो प्राने ब्लीफ सिस्टम्स देशाब न चलाना देए जलके आला तो आला जड़ाया हो सारा ता सारा वैस्टरनाइज हो रहा है चेंज हो रहा है इननी जल्दी चेंजिस आई हैं कि इनसान दा ब्रेन उधनार अज़स्टी नहीं कर सकया अच्छा इनसान ने की किता किया है कि वो डिजिटलाइजेशन दो देडाप्ट कर लिया पर अपने ब्रेन दे वेचे जड़ी रहन दी ग्रोध सी ना कि अपने ब्लीव सिस्टम चेंजकरने अपनी ऑफिलिंग्स चेंज्ड करने या अपने इमोशिंस नो समझना अपने अंदर को लाइफ स्किल्स लैके आनी या वो सारियां दियां सारियां लैकिंग है यह जी डिस्क्रिप्रेंसी है ना कि आउटसर वर्ड ते इंसाइड वर्ड ते विचकार बहुत जबर्दस कान्फिलिक्ट आ गया है एक कान्फिलिक्ट दे करके इनसान ने समझी नहीं सकिया कि मैं केड़ी चीज दे काम करां किस तरह काम करां और किस तरह इस चीज चो बार उपरां तो मैं इना सारियां चीज़ां नो अपनी यूजफुल से मतलब एक्टिव्टिज दे विच कि में पा सका उन्हें लगए कि सब कुछ ऐज़े स्ट्रेस हा गया ऐज एक क्यास बन गया तो ओ इना नो अज़स्ट ही नहीं कार सकिया इना चो बार निकली नहीं सकिया अजराट साब अगर हम बात करें कि अब बच्चे भी जो है ये डिप्रेशन के शिकार हो गए है आखिर इसका क्या करें बच्चे को तो पहले करें से नहीं बच्चे जो खेड़न कुदन देना है उन्हों की पता बार दी दुनिया की है हुन एक ही फरका है सोसाइटी चे मेरी मेजर जड़ी है ना परस प्रेक्टिस दे विज़े फरका है कि जदो मैं प्रेक्टिस दी साल पहला पच्ची साल पहला शुरू कीती सी मैं मिडल एज बंदिया नो देखे तासी डिप्रेस्ट हों दिया है जब ओल्ड पीपल नो डिप्रेस्ट हों दिया है उस तो बाद एक चेंज आई कि जब हॉली होली करके एज कट दी गई ऐस विले एए हाद होई पही है कि बच्चे ते अडॉलोसेंट इस सब तो ज़्यादा डिप्रेशन दे विज़ पर मतलब ग्रस्त है गिया नहीं मेरे कुल 5 साल तो लेके 13 साल दे बच्चे आंदे है ते 13 साल तो लेके 18-19 साल तक अडॉलोसेंट है जिन्हें भी पेशेंट देखता ना डिप्रेशन दे उना चो 70 परसेंट जड़े पेशेंट सा एज ग्रूप दे आंदे है तो बड़ी हरानी वाला है अच्छा लोग शब ठीक है यह तो बड़ी खतरना गाला है साड़ी सोसाइटी लेवी मतलब आके कंप्लेंट की कर दे हैं वे किस तरह की दस्दियां शिकायत की दस्दियां यह बड़ी इंपॉर्टेंट काल है जड़ी तुसी पुछी है न मैं लगदा सब तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि सानु असी एक्सपेक्ट कर दे हैं कि बच्चा आके के मेरा मानुदास है बच्चा आके के कि मैंने दुनिया चंगी नहीं लग दी जिस तरह के बड़े ही लोग की कहन दे है पर बच्चेयां दे वेच सिम्टम्स बिल्कुल डिफरेंट हुन दे है बच्चेयां अपनी स्टडिज दे प्रेशर बहुत ज़्यादा लगन लग पहन दा है बच्चेयां दी कंसेंटरेशन खराब हो जादी है और नहीं वेचे अपने फRENट सरकल दे बेच अंडरस्टैंड करना आख्खा हो जादा और नहीं लग दा है कि उननानों को अंडरस्टैंड नहीं की कर पर पा रहा है जब बच्चे कई तरह दियां ऐस्वान दियां पुठियां सी दियां रखता कर दे है जिना वेच उनना दा लाइफ जड़ियां खत्रेज पैजन दी है इनफेक्ट है न सारी हैं मतलब होना हम अक्सर स्कूलां दे वेच प्रिंसिपल्स के एस बच्चे ने मिस्बेव की ता इस बच्चे दा पड़न वेच इंट्रेस्ट कतम हो गया यह बच्चे ने खाना पीना चाड़ता इस बच्चे ने होन सिर्फ फूड खाना शुरू करता इदा मतलब होना है कि बच्चे दे मूड ठीक नहीं रहें दे जिस मूड नो ठीक करनवासते बच्चा कई तरह दियां अटेंशन सीकिंग ते कई हर्कता करता है जिनिया किसानों लगता है कि अएमें कर रहा है उद्यां आत्ता मारीयां होगी हैं जब बच्चे दे वेच को पेरेंट्स नो किस तरह पता है, आज कल ते देखा जाए हर बन्दा बिजी बहुत हो गया, उनता है पहले एक जमाना सी आफ फैमली चा वाइफ सी रही हम दोनों वर्किंग हो गया ते किस तरह बच्छे दे बिहेवियर नो किस तरह नजरी चारे है और देप्रेशन वाल जा यह चला गया देखो बच्चा नहीं पूरा फुल फ्लेजर अडल्ट हुन्दा है एंवे सोचना के बच्चा आगा इद यहां फीलिंग्स दा कोई मतलब नहीं है यह जो कहनदा प्यों कोई मतलब नहीं है बच्चा हमें कहनदा बच्चा कहनदा प्यां पूल जाएगा ना पूका देना के वो अपनी चीजानों एक्सप्रेस कर सके नॉन जैज्मेंटल अप्रोच बच्चे आवास दे चाहिए जब बच्चा को इसे अपने रिष्टे बारे गाल करदा है जहां किसे फ्रेंडशिप बारे गाल करदा है जा बच्चा कहनदा है कि मेरा दिल करदा है जा मैंनों लाइफ चंगी नहीं लग रही यह दा मतलब है सानों बहुत अलर्ट हो जाना चाहिए देखो काम ते फिर भी चाल दे रहांगे पर बच्चे साड़े कितों आँगे दुबारा और बच्चे आदे वेच चोटे होंदे हैं तो जेडियां चीजां एफेक्ट कर ज जा कारते वेच जा स्कूल जा किसे बार जगाते एक बड़ी मतलब ट्रॉमाटिक चीज उन दी है सारी उमर वास्ते हो साइक्लालिजी बच्चे दी खराब हो जान दी है दूसरा मैं देख दा कि स्कूल ना कॉल जान दे वेच टीचिंग इंस्टिचूच दे वेच बुलिं जो जो यह मैं तुसी क्या है कि बच्चे जो जो ना दे सेक्श वल अभीूस होने है तो जो जो इस तरह दे किस तरह दे किने केसी जा रहे हैं कि और उना दे कारची ऐस्टर न दी प्रॉलम मां दिये जो मैं आजकर सुसाइटी बड़ी बदल गल आन वाले समेंश झार ले सबस्की हो जाने हैं बच्चे नो इन दुर्कत नामाधँ सामनाकरना पहलें बच्चे आपने आपने बड़ा गिल्टीर हो ले आ पने अपने आपने अंदर पेश्पनें और पेश्फ यह आसे बाहर का भ टोाफ करे नी पक्ला कूनโपना कहा ओदी है बच्चे नो यह नहीं समझा दी कि एक दुनिया चंगी गड़ी है बच्चे नो दुनिया ते विश्वाश उठ जानदा बच्चे नो अपने माँ पे होते विश्वाश उठ जानदा ओ बच्चा फिर किसे जोगा नहीं रह जानदा तो आपने र jáपने सियूज़ साइडल अटेक्ट टेम्ट भी कर दिये है अच्य में तु enhanced अडिक्षिन था इडिक्षिनल कोर्लेट कर दिये है उसी है एक देर्फशिन जडिडि़ी डिक्रेशिन Amazon है औरके डिक्षिन थे झाजar कर दिये है तो उधे वास्ते है आपने बार कड़दन वास्ते हो केते नहीं किते बार लोकां को लो बचें को लो सलाई की दोर इंदा भी नै किस चाहते है कि ऊपने मूड नो ठीक करपान दा कि वो कोई सेल्ट मेडिकेशन जातए कार्ट चिए कोई ज़ो कई भीशफ भारच उन्हों किमेस्ट कोणंगी जाके का जातौ है Bachelor बीर पीले जब कोई ना कोई ऐसना दी आलप्रेक्स जा कोई न गोए मoplियीशन दी बर्तों कर लिए जडीकियो तो यू जडीके हो दी नेकस्ट अडिक्शन बन जान दी है मुए इसनल दिप्रयशुन वाले लोग अकसर अपने चान उल्लुर न։ फिर सुसाइडिया नहीं खुद नहों खतम कर लेना इसर एक तुसी नहों सबनों को रलेट कर दे हूं ए जो दों डिप्रेशन स्टार्ट हुंदी है एक नॉर्मल स्ट्रस तो स्टार्ट हुंदी है बच्चे नहों परसीब लगदा है कि दुनिया सारी हो देवास से चंगी न हुर्ण हुदू नहीं जो बच्चे नो कपैस्टी लोडिशन करदे है बच्चे अंद्रों टुट जांद है ओ मांसिक दॉरदे कमजोर हो जींद इसलफ एस्टिम है नहीं ौवन ती साफ कट जांदा था सेल्फ कावंड़नस और श जांदा है बच्चे अपनिंग इन छी तो बड़े शर्मसार हो जानदे है जो तो बच्चे देवेच से लोग कॉन्फिडेंस आ गया वो अपने आप तो शर्मसार हो गया उन्हों अपने आपना नफरत हो गई फिर की है कि हॉली हॉली इस रोटन इन दी जो बमारी है, एक मांट भाद के पर ब्रें दिवेच चले जैंदी है फिर ब्रें जो अपना ऐसे लोगा है तो ऐसे दे मैसिजजिस मांट नूपर चाहिज़ा है एक तो कुई पर पा रहाँ है तरू अपनी जिंदगी जीन दा कोवे हाक नहीं तो नहीं आपनी जिन्दगी भी सौखी होजएगी, तेरे मापे हो दी जिन्दगी भी सौखी होजएगी, ते दुनिया दे परू पार काट जाएगा, इस सारे दे सारे sick messages उन्दे हैं जिड़े के brain वलों आन्दे है पट जड़ा mind है उननों उस तरह ही read करता है जिस तरह के o messages आन्दे है इस करके इस जड़े false messages है ना जदो brain दे विचों emerge कर दे है ते mind तक आन्दे है ते बच्चा वड़ा confused हो जानदा फिर बच्चा अपने तरीके ना रा लबदा रहनदा इससे करके मैं कहना बच्चा किसी ना किसे अपने friend ना जा किसी ना किसी लिखती रूप दे विच जदो कोई signal जा message देंदा सानु है decoding बड़ी जबर्दस करनी पहोगी जह से बच्चे ना बैठांगे शाम बतावांगे कोई ना कोई तानु सिगनल जरूर मिल जेगा जेड़ा के तानु दास सकेगा कि बच्चा ओन वाले ही टाइम ची कुछ करने वाला है पर मैं तानु दसा यह ना बड़ी गल्द फैमी है साड़े ल पहुत ही अंदरों टुटे होंदा है एंड अल्टीमेटली उन्हों लगदा है कि मैं आपनी लाइफ नो किसे ना किसी तरीक के खतम का रहा है अच्छा रोक्षाब एक इन्हों जेसी गल करिये रिलेशन्शिप जड़ा है जिवे आजकल अडॉलो सेंटेज की रिलेशन्श महसूस करते है अंदरों अपने फैमिली देवेच कंप्लीट नहीं महसूस करते है और बार फोल रिलेवल पर एक रिलेशन्शिप जड़े बहुत है सस्टेनिंग नहीं हुनदे क्योंकि हाले बच्चे दे माइंड जड़ा लर्निंग मोर्ड चे चाल रहा हुनदे उन्हों नहीं पता हुनदे दुनिया दी रियाल्टीज की है और रियाल्टीज नो कटे आ जानदा बच्चा किसी एक रिलेशन्शिप सिम्ट किरा जानदा उन्हों बाकी दी दुनिया जड़िया नजर नहीं आनदी उन्हों लगता कि जो न्हों नजर आ रहा है ना बस वही साच जाए यह दे विच जानदे हैं जानदे हैं बच्चे फिर कई तरह अपनी सबस्टेंस मिस्यूज भी कर दे हैं तो सारे चीजां कठियां होके ना लाव एंड हेट रिलेशन्शिप जा बन जानदा बच्चे आंदे विच फिर फिर हुंदा किया है कि जानते बच्चे एक दुझे नो बहुत प्यार करने लग पेंदे जदों प्यार टोटता है तो ब्रोकन अफेर्स होंदे हैं फिर एक जाना नफरत हो जानदी है कुछ लोग की इस चीज़ खतम हो जानदी है जिड़े के वो अपने उपसेसिव लाव नो सुमाल नहीं सकते कुछ बच्चे इस चीज़ खतम हो जानदी है कि उन्हां देवां दिर हेटिड पैदा हो जानदी है जैलसी पैदा हो जानदी है तो ज जिनरेशन गैप नहीं हुँदा इसी माइंड नो असी कदी एफ़र्ट नहीं लाई हुँदी अधी कदी सिख्या नहीं हुँदा कि आपने बच्चे दे माइंड नो के में पढ़ना एस करके साथे जड़े स्रे हो जान दे है मिरे को बहुत सारे बच्चे आन पे लेके आन दे बच्चे नियुदा करोंपा जान दे है। बाहर जाके उन्हानों एक इंडिपेंडनेस महसूस है जड़ी के एक चुठी चीज है ठीक है तो जो बच्चे बाहर जान्दे है तो फिर उन्हां स्ट्रे हो जान्दे है उन्हानों कोई अगे मोटिव नहीं होंदा कोई अगे उन्हान जिंदगी देवेच कोई अंबिशन न तो उन्हों पता ही नहीं होंदा पिए उन्हाने के इस रच्षट एते जाना है तो ता बहुत नुक्सान हुदा है अच्छे लिए तुसी क्या है भी तुसी पंच साल दे बच्चे नो जली है वी डिप्रेशन दा शिकार सिका तौडे को लाए है ऐसे बच्चे नहीं देखो जहां उन्हेन स्कूल सो कंप्लीट अंदी है जहां अपने आपनों अंदर सेमेंट लेंदे है जहां बच्चे बिलकुल अलग तरह करें कि अपने मुबाइल दे उपर लग पहन दे है टीवी दे उपर सारा दिन बैठे रहन दे है जहां किसे ना किसे चीज़ दा नुक्सान करना शुरू कर देंदे है जहां को यह हो जी हां हरकतांच मतलब पैजन दे है जमें के उना दी नॉर्मल जड़ी रूटीन है न वो खराब हो जन दी है तो जो दो बच्चे देख दे हैं कि वो फिजिकली सिक हो गया है जड़े को बहुत सारे बच्चे जड़े पैजिटेशन रेफर करते हैं जड़े बच्चे आदे डॉक्टर रेफर करते हैं कि इस बच्चे दे सारे टेस्ट ठीक है पर बच्चे ने खाना चट्ड़े हो आए ते बच्चा वेड लूज कर रहा है तो उनों फिजिकली बड़ा वीक हो गया है जड़े हैं चीज़ां पहला करना था सी उन्हें भी चीज़ां करना चाड़ती है एक है बहुत बटा है कि बच्चे चुभी चुभी कंटे मुबाइल ना लगए रहनते हैं सौना बंद कर देंते हैं खान पींदा इंट्रेस्ट नी रहनता जड़े हैं जड़े हैं वीडियो गेम्स हैं इन्हें वेच अपना पूरा लगगी रहनती हैं यह भी कारण है यह प्रजेंटेशन हैं जड़े बच्चे साड़ को आंदी है अच्छे ड़ेस्ट अड़ो सेंटेश दी गल करिये थे और अजकल पेरेंट दी एक्सपेक्टेशन बड़े हैं बड़ेंवाद गिया हर पेरेंट अपने बचे नो डॉक्टर इंजीनियर यह कह लो कि कुछ ऐसा बनाना चानदा है जिए उनों कामयाब इनसान बनाना मैं लगता हैं बड़ा सिक सेनेरियो है सिर्फ डॉक्टर ते एंजीनियर जांटी सी लगना ही कोई बहुत वदिया चीज नहीं है कि मैं अपनी प्रैक्टिस दे वेच बहुत सारे डॉक्टरानों बहुत सारे एंजीनियर वकील थे बड़े बड़े अपसरानों अपने आप बाइपोलर डिसाॉर्डर दे वेच सफर कर दे हैं जान डिप्रेशन दे वेच जान दे हैं बड़े बड़े अपसर भी अल्कोल दी पेंट चाड़ जान दे हैं और ता मतलब यहां कि जे दो आपने बचे नों गुरू कराना ना मैं नू लगता है कि दो बच्चें दी क्रे जितना लोकी होना वाले अट्रेक्ट होनगे तो मैंनों लगता है सक्सेस दी डैफिनिशी नहीं सान चेंज करनी पहोगी जह आप आप इस कॉंपिटिशन चे पहे रहे जहां जह पिरेंट्स दा दिल करता है कि उनना बच्चा कमिशनरी लगे ए ते मतलब बच्चें दे उपर बड़ा टार्चर है ना बच्चा कोई काम कार नहीं सकता हो दे कापैस्टी नहीं गी तुसी उस बच्चे नो चीज़ वास्ते मतलब इंसेस्ट कर रहे हो तो तोड़ियां खाशा ना पूरियां करके बच्चा जो तो अपना लुक्सान करेगा फिर साम शायद समझ जाएगी पर उदेर हो जन्दी है फिर लक्षण तुसी कुछ होर संदेश देना चाओ कुछ होर मेसेज देना चाओ साड़े दरसका नो मैं सिर्फ यह कहना चाहूंगा कि डिप्रेशन नो पहचानना बड़ा जूरी है डिप्रेशन एन्नी मभूली चीज नहीं है जड़ी ऐसी समझ देयां डिप्रेशन दे वास्ते ए नहीं होंदा कि सिर्फ असी गल्ना बाताना आल सिर्फ किसे नो कही है चालतान मैं मूवी दखा ले आना डिनर बार करा दे ना उद न वदी डिप्रेशन ठीक नहीं होंदी उद यहां पावनावानों समझना बड़ा जरूरी है उद यहां पावनावनों अंडरस्टेंड करके जे तुसी कार्दे वेच काउंसलिंग करके जा गालबात करके उदा सिल्यूशन लब लेंदे तो ठीक है जे नहीं लब दे ते फिर किसे प्रफेशनल को जाना को मारी ग करांगे और वाले टाइम दे वेच असी होर पिछड़ जांगे और साठे नुकसान बहुत बड़े होंगे तो आई दे देन चे इसानुट चाईज है कि आपने आड़े द्वाले दे वेच आपने प्यारे अन्दी सारी प्योर अंडरस्टेंडिंग करिए ना कि सिर्फ अप के शिकार हैं दिमागी रोक के से परिशिवाँ नी उन मुन परिज़ां का इलाज कर रहा है बहुत खदरनाक हो सकता है पांच साल का बच्चा भी डेपरेशन का शिकार हुने लगा लगा है क्यूंश कर लगले दो पहने पहले पिछह पक्रिजों का थाहा कियोा कि अगर एक दॉक्टर इंजिनियर या वकील या कमिशनर नहीं बन सकता है उसे जिस फिल्ड में जाना है उसे पहचानिये बच्चों को पूरा समय दी दिये तांकि आने वाला से और खास तोर पर बच्चों को किसी के बरोसे मत छोड़िये इन्होंने ये भी बताया है किस तरह बच्चे जब बच्चपन में सेक्सुल अब्यूस हराज्मेंट का शिकार होते हैं तो अजीवन वो अब खुद को माफ नहीं कर पाते और ये ऐसी हरकत करने वाला कोई और नहीं आपके बहुत करीबी ही होता है जिसे बाद में आप ना तो एक्सपोस कर सकते हैं ना ही उसे कुछ कह स रहते हैं क्योंकि समाज का भी डर रहता है हमने अपने चैनल के मादम से ये बताने की कोशिश किया है कि डिप्रेशन बहुत बड़ी खतरनाक बैयनक बिमारी बन चुका है इसे पहचानना बहुत जरूरी है डॉक्ट साब ने बहुत तच्चा मैसेज दिया है पहले हो गया है तो आपको ये देखना है कि आखिरकार मेरे बच्चे का बेवियर क्यों लगातार बदल रहा है उसकी काउंसलिंग की लिए उसके पास बैठिये आपका काम काश तो होता है रहया लेकिन अगर बच्चा चला गया तो फिर आप क्योंकि बच्चे अब बहुत